सोला दिसंबर को उन्होंने हमारे छेतर के पत्रकार साथी सुसिल बाखला को उन्होंने गाली गिलोज किया धमकी दी उसके साथ ही इर्फान शिद्धिकी ने भी उनको जूठन चाटने वाला जाती का बताया तो हम लोग बहुत क्रोधित हैं दुखी भी है क्रोधित भी है आज उराव समाज के दम पर अमर्जिद भगत जीतता है मैं दावे के साथ का सकता हूँ उसको जो वोट मिलते हैं उसका 60% उराव समाज का वोट हुआ करता है आज पूरा उराव समाज बहुत दुखी है इस बा को लात मारता है जूठांग चाटने वाला धंकी देवाता है ऐसे अपमानित करवाता है तो ये बहुत गंभीर विशाय हो चुका है आज हम लोग पूरे सर्व आदिवासी समाद सहित उसका हम लोग विरोध कर रहे हैं और विशेश करके पत्रकार साथियों का संरक्षन करना हमारा दाई तो बनता है और इसी उद्देश से हम आज यहां आई हुए हैं पत्रकार वारता दे रहे हैं साथियों ये जान लिजे कि अब हम लोग जाग गए हैं भाजबा दिवासी मोर्चा का पूरा संगठन सरगुजा के पत्रकार सुसील के साथ हुए जाती सुचक गाली गलोज जूठन चाटने वाले पत्रकार और जान से मारने की धमकी को लेकर समर्थन में आ गया है और इसका विरोध जताते हुए आरोपी को गिरफतार नहीं करन पर आंदोलन करने की चेताव नीदी है आज जो पत्रकार आदिवासी पत्रकार सुसील भखला के उपर जिस तरीके से इर्फान सिद्की के द्वारा गाली गलोज और जूठन चाटने की जो बात कही गई उसके विरोध में और निंदा में ये प्रेसवारता आज की गई और हम लोग यह चाहते हैं और मांगते भी हैं और सासन अपना कान को सिधा भी कर ले कि अगर इर्फान सिद्ध की 48 घंटे के अंदर अडर गृपतार नहीं होता तो उसके सिटी कोतवाली को हम लोग घेर लेंगे और घेर के जब तक इर्फान सिद्ध की घडितार नहीं होगा तब तक वहां से हम लोग नहीं उठेंगे। आज हम लोग प्रेस वर्ता कर रहे हैं कि 16 दिसंबर को जो सुशिल बाखला जी नुच की जो पत्रकार हैं बतवली के और जी लेगे। वहीं बहुत ही बड़ा निंदा का विशे हैं चुकि अमजीद भगत भी मंत्री है और शी के साथ रहता है उनको भी इसका निंदा करना चाहिए उसे वेसे आदमी को अपने साथ से हठाना चाहिए और आने वाले समय में सीता पूर्विधान सभा के सारे नेता गड़ेहा पर उपस थी थें तो आने वाले समय में आगर इस परकार से नहीं होता है और शुशिल परभात भिया बोले थे कि शुशिल बखला जी को प्रोटेक्शन मिलना चाहिए जो कि सरकार में बोड में हो है और मंद्री जी के साथ रहते हैं उन्होंने अल्टिमेटम दिया है तो अपने जीनोज की जो पत्रकार है चोटा भाए शुशिल बखला उनका सरकार के दर प्रोटेक्शन मिलना चाहिए ह आसा करते हैं